हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी बढ़िया होंगे और आने वाले विंटर्स के लिए खुद को और अपने garden को प्रिपेयर कर रहे होंगे। ये वीडियो मेरी दो November की है। कहते हैं जनरली mogra सितंबर अक्टूबर तक ही flowering करता है, बट बाय लक मेरा mogra अभी भी flowering कर रहा है और भर भर के flowering कर रहा है। कल भी इसमें से आठ दस फ्लावर तोड़े गए हैं और बर्ड्स देख के तो लग ही रहा होगा इसमें कितने फ्लावर होने वाले हैं। इसमें अच्छी flowering के लिए कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए। flowering ख़त्म होने के बाद इसके आगे की कटिंग कर देनी चाहिए। कटिंग के करने के बाद उसमें से दो दो तीन तीन स्टम नहीं निकलती है। देखो इसमें मैंने कटिंग की है, उसके बाद कितनी सारी नई स्टम आई है। अब उसमें कितने सारे बर्ड्स बनी हुई हैं। इसमें मैं दो flowering करने के बाद गुड़ाई करके ये वाला सॉलिड डाल देती हूँ। ये प्रोसेस महीने, दो महीने, तीन महीने में किया जाता है। इसमें वर्मी कंपोस्ट, कोकोपीट, नीम खली का पाउडर, बोन मील और कुछ डीपी के, एनपी के डाला जाता है। आठ दस डालने हैं, इसमें ज़्यादा नहीं डालना ये। इस तरह और इसे अच्छे से मिक्स करके गुड़ाई करने के बाद इसको डाल देना है, थोड़ा सा मिट्टी में मिला देना है। लिक्विड फर्टिलाइज़र के लिए मैं किचन वेस्ट को रात में पानी में डालकर रख देती हूँ और अगले दिन या एक दो दिन इसे छोड़ भी सकते हैं आप अच्छे ग्रोथ के लिए। तो इसे फिर छान के मैं पानी मिट्टी में डाल देती हूँ। इससे भी बहुत बढ़िया ग्रोथ होती है। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक कर।